हाल ही में मोदी सरकार ने अपनी कैबिनेट में कई फेरबदल किए। ऐसा पहले की सरकारें भी करती रही हैं। जब विपक्ष ने नई कैबिनेट को लेकर सवाल उठाए तो मीडिया विपक्ष पर ही उंगली उठाने लगा। पर दो हज़ार चौदह से पहले बीजेपी के नेता मनमोहन सरकार द्वारा किए जा रहे फेरबदल पर सवाल उठाया करते थे। आप खुद ये बयान देख लीजिए।
कल मनमोहन सिंह जी की सरकार को फिर से कुछ नए मंत्री मिले। ऐसे मनमोहन सिंह जी ने अपने डूबते हुए जहाज को बचाने की आखिरी कोशिश की है, जो पूरी तरह से नाकाम है। देश की आवाम को उम्मीद थी कि जो दाग मनमोहन सिंह जी की सरकार को लगे हैं उसको धोने का कुछ प्रयत्न वो करेंगे, लेकिन मनमोहन सिंह जी की नज़र अपने पार्टी में दागदार नेता पर उनका करम ज़्यादा है, बेदाग लोग उनकी नज़र से बच गए। कांग्रेस की सरकार पर मंत्रिमंडल के विस्तार के बाद दाग और गहरे हुए। किसको क्यों मंत्री बना रहे हैं और किसको क्यों हटा रहे हैं, न बनाने का कोई पैमाना दिख रहा है, न हटाने का कोई पैमाना दिख रहा है।
नहीं नहीं, इसमें मंत्रियों के त्यागपत्र नहीं होते हैं भैया, वो यूपीए गवर्नमेंट नहीं है, एनडीए गवर्नमेंट है।
Rajnath Singh ji, uh, here sir.
और एक मिनट हम ऐड कर दें और ऐड कर दें कि हमारे जो मंत्री जो उनके मंत्री करते थे वो करते भी नहीं है, ये भी जान लीजिए।
What is
अब जब विपक्ष ने इस पर सवाल उठाए तो मीडिया उल्टा विपक्ष पर अपनी डिबेट के जरिए सवाल करने लगा और आलोचना भी।
आप जानते हैं कल ही कैबिनेट का सबसे बड़ा मेकओवर हुआ है और इस मेकओवर को लेकर विपक्ष परेशान है। हालांकि कई तरह के सवाल उठाए जा रहे हैं कि इतना बड़ा बदलाव, टीम मोदी में पूरी तरीके से आमूलचूल परिवर्तन, टीम मोदी को पूरी तरीके से बदल दिया गया है। यह पूरा मेकओवर, ये इतना बड़ा बदलाव, टीम में पूरा बदलाव क्यों किया गया?
I mean, I'll tell you who is a lightweight. sixty-five percent of India, Saurabh Shukla, is below the age of thirty-five. One minute. Tomorrow's leaders and today's leaders in startup, M N Cs, private sector. Why? In fact, I would say even in Republic, many of our leaders are much below the age of thirty-five. Are they all lightweights? There was a cabinet minister in this country under whose time a eighty twenty gold scheme used to run. Why don't you call him a political lightweight?
Rahul Gandhi and Priyanka Vadra what?
मैं बता रहा हूँ कौन लाइट वेट है। I I can I explain Arnab?
Political heavyweights? Political heavyweights? What qualifications or administrative experience does Priyanka Vadra have?
आज आज की तारीख में just one second Arnab, one important point.
In that case, call Priyanka Vadra political lightweight.
Arnab, Arnab, you you you.
Debate में बीजेपी नेता से जब इस मुद्दे पर सवाल हुए तो वह भी विपक्षी पार्टी की आलोचना करते और अपनी पार्टी की तारीफ करने लगे।
और ये विस्तार बहुत ही महत्वपूर्ण है क्योंकि एक बहुत मजबूत संदेश पूरे देश में इसका गया है। कुछ लोगों को मिर्ची भी लगी है, अब उनको मिर्ची लगी है तो हम क्या करें। हर्षवर्धन जी पे ये लोग टिप्पणी कर रहे हैं, इनको दर्द हो रहा है। उन्होंने ये सुनिश्चित किया कि पहली वेव जो आए उसको हम परास्त करें, दूसरी वेव जो आई कोविड की उसको कैसे हम आ, कंट्रोल कर सके। और अगर कांग्रेस के संदर्भ में कहें तो ये जो डिब्बा बनाने वाली गांधी परिवार की फैक्ट्री है, इसके जो डिब्बे बन के आते हैं उसमें तो वैसे ही खराबी है। और यही बात तो हम भी समझा रहे हैं कि अगर कांग्रेस पार्टी इंजन है तो आप ये डिब्बे लगा के राहुल गांधी, सोनिया गांधी, प्रियंका वाड्रा गांधी कैसे चलाएंगे पार्टी। और कहा जाता था उत्तर प्रदेश में अखिलेश यादव के लिए कि साढ़े पांच मुख्यमंत्री हैं, तो पत्रकार और बाहर से जो लोग आते थे वो कहते थे ये आधा मुख्यमंत्री कौन है। तो अमन जी पता है क्या कहते थे, ये आधा मुख्यमंत्री वो बबुआ है जिसको मुख्यमंत्री का पद तो हासिल है लेकिन निर्णय नहीं ले सकता।
आप इस वीडियो को देखने के बाद जो भी विचार रखते हैं आप कमेंट करके हमको बता सकते हैं। Punjab today report.
If you like our channel, please subscribe, and to get notifications about news, please click the bell icon.